चाहे जो हो वार, मत करिए किसी पर गुस्से का वार। राष्ट्रसंत पूज्य श्री चंद्र प्रभ जी का मार्गदर्शन।
सोमवार को अगर गुस्सा आ जाए, सप्ताह में कितने दिन? ज़ोर से बोलिए। सात। सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, रवि। सोमवार से वार की शुरुआत होती है और रविवार पर वार का समापन होता है। सोमवार को अगर गुस्सा आ जाए तो ये सोच करके गुस्सा मत कीजिएगा और हो हल्ला मत कीजिएगा कि आज तो सप्ताह की शुरुआत है, आज भला मुझे गुस्सा करके अपने सप्ताह को क्यों बिगाड़ना चाहिए। मंगलवार को अगर गुस्सा आए और गाली गलौच निकलने लगे तो ये सोच करके अपने गुस्से को ठंडा कर लीजिएगा, आज तो मंगलवार है, आज तो मुझे अपना दिन इस तरह से जीना है जिससे मेरा भी मंगल हो और अगले का भी मंगल हो। बुधवार को अगर गुस्सा आए तो ये सोचकर अपने आप को ठंडा कर लीजिएगा, आज तो बुध है, आज तो शुद्ध होने का दिन है, और गुस्सा और गाली गलौच करके अपने आप को अशुद्ध क्यों किया जाए। गुरुवार को अगर गुस्सा आ जाए और चीख चिल्लाने लगो तो ये सोचकर कि आज तो मेरे गुरुजी का दिन है, आज तो गुरु यानी आज से तो होता है जीवन शुरू, मुझे आज गुस्सा और गाली गलौच नहीं करना चाहिए। शुक्रवार को अगर गुस्सा आए, हो हल्ला करने लगो तो ये सोचकर ठंडे हो जाइएगा, आज तो शुक्रवार है, आज तो ईश्वर के प्रति शुक्रिया अदायगी का दिन है, मुझे आज के दिन गुस्सा नहीं करना चाहिए। शनिवार को अगर गुस्सा आए, ये सोचकर अपने आप को ठंडा कर लीजिएगा कि आज शनिवार है, अगर मैंने शनि को गुस्सा किया तो शनिश्चर मुझ पर ही हावी हो जाएगा। और रविवार को गुस्सा आए और हो हल्ला करने लगो तो ये सोचकर शांत हो जाएगा, आज तो रविवार है, छुट्टी का दिन है, आज गुस्सा नहीं करना, आज तो गुस्सा नहीं करना, क्योंकि आज रविवार है, आज छुट्टी का दिन है, और छुट्टी के दिन, छुट्टी के दिन जैसे ऑफिस बंद होती है वैसे ही गुस्सा भी बंद होता है। अगर आप बूढ़े हैं तो गुस्सा बंद कर दीजिए और जवान हैं तो गुस्से को मंद कर दीजिए। अगर आप, सब बोलो तो, अगर आप बूढ़े हैं तो गुस्से को क्या कर दीजिए, थोड़ा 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 जोर से बोलिए तो, थोड़ा वो जो बूढ़े लोग बैठे हैं उनको सुनाइए, गुस्से को बंद कर दीजिए। और बूढ़े बुजुर्ग लोगों, थोड़ा जवानों को सुनाइए तो। अगर आप जवान हैं तो गुस्से को क्या कर दीजिए, मंद कर दीजिए। जो लोग घर में गुस्सा नहीं करते, जो लोग बोलने का विवेक रखते हैं, एक दूसरे की मान मर्यादाओं का ख्याल रखते हैं, ऐसा नहीं कि बेटा केवल पिता की ही इज्जत करता है, बल्कि जिस घर में पिता भी अपने बेटे का सम्मान का ख्याल रखता है, ऐसा नहीं कि केवल बहू ही सास का सम्मान करे, बल्कि जिस घर में सास भी बहू के सम्मान का ख्याल रखती है, वो घर घर नहीं होता, वो घर भी अपने आप में चलता फिरता जन्नत और स्वर्ग हो जाया करता है। भाई और बहन सब अपने चेहरे के स्मार्टनेस पर ध्यान देते हैं, चेहरे के स्मार्टनेस पर ध्यान देते हैं। मेरी समझ से कोई आदमी सड़क पर कोई भिखारी बैठा है उसकी बात छोड़ दो, कोई विक्षिप्त और पागल हो गया है उसकी बात छोड़ दो, बाकी दुनिया में कोई आदमी ऐसा नहीं है जो अपने चेहरे को बिगाड़ कर रखना पसंद करता होगा। हम्म? चेहरे को हम धोते हैं, रगड़ते हैं, साबुन लगाते हैं, छोटा सा भी दाग दिख जाए तो फिर नहाने के लिए जाते हैं, चेहरा साफ करके आते हैं, बाल वाल भी चकाचक टनाटन। जीवन में हर चीज खूबसूरत होनी चाहिए, फिर चाहे वो जबान हो, चाहे वो हमारी सूरत और मूरत भी क्यों ना हो। हम अपने चेहरे पर तो ध्यान देते हैं, स्मार्टनेस पर ध्यान देते हैं, बालों पर ध्यान देते हैं, गालों पर ध्यान देते हैं, टीथ की सफाई पर हम ध्यान देते हैं, दंत मंजन अच्छे से अच्छा, ब्रश हमारा अच्छे से अच्छा, होंठ हमारे अच्छे से अच्छे। पर इंसान के जीवन की तरक्की में स्मार्टनेस का मूल्य केवल 20% है। कितना? केवल 20% है। इंसान की तरक्की में सबसे बड़ी अगर कोई भूमिका करता है, जिसकी 20 नहीं बल्कि 80% जिसकी भूमिका होती है, वो है हमारी वाणी, जबान, भाषा, बोली, लैंग्वेज, टॉकिंग। सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण यही हुआ करती है। गुस्सा आ जाए मौन रहो। बोलना बहुत अच्छी बात है, पर जब जब तेजी आ जाए तब तब मौन रखना सोने में सुगंध का काम करता है। बोलना अगर चांदी है तो विपरीत वातावरण बन जाने पर मौन रहना सोना है। सब बोल लो, बोलना चांदी है पर विपरीत वातावरण बन जाने पर मौन रहना सोना है।
बातचीत कभी आपस में बंद मत करो, आपस में कभी किसी से बातचीत बंद मत करो। अगर आपको लगता है कि आपके चाचा जी से आपकी बोलचाल बंद है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आज ही जाकर के फोन कर दीजिएगा और कहिएगा अंकल धोख प्रणाम नमस्कार। बोले क्या बात है, आज धोख कैसे लग रही है? बोले बस इच्छा हो गई अंकल आज आपको प्रणाम करने की। अरे किसी भी तरीके से वापस बोलचाल शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि बोलचाल बंद करने से रिश्ते न केवल बिगड़ते हैं बल्कि टूट जाते हैं। याद रखिएगा, जिसको आप समझते हैं कि ये गलत आदमी है इसलिए मैंने बोलचाल बंद कर दी, मैं आपको बता देना चाहूंगा मेरे भाई बहनों, गंदा पानी पीने के काम भले ही ना आ पाए, पर आग लग जाने पर बुझाने के काम तो जरूर आता है।